किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि सीड़ियां उन्हें मुबारक हो जिनें सिर्फ छत तक जाना है मेरी मंजिल तो आसमा है रास्ता मुझे खुद बनाना है नाउसकार जहिन साथियों सामाजी कद्येन की जो अपनी मेरातन सीरीज चल रही है सीरीज सेंग के आज 54 और साथियों ये जो नया पाठेकरम है उसी के अनुसार आपको करवाया जा रहा है तो वीडियो का आप लाइक कर दें और सभी ग्रूप में सभी साथियों के साथ शेय चल रहा है प्रारंब करते हैं कई बार वीडियो का नोटिफिकेस नहीं आता है तो आप या तो यूटूब अपने चैनल पर आकर देख लिया करें या फिर अपना टेलिग्राम चैनल है कवी आदिगनेस हिंदी नाम से इसको जोईन कर लें ताकि मैं वीडियो अपलोड होन है कि तुरंत बाद ये लिंक यहां पर शेर कर देता हूं तो यहां से आपको सूचना मिल जाएगी जो राजस्तानी शब्दों वाले वीडियो चल रहे उनकी पीडिये भी जल्द आपको टेलिग्राम चैनल पर उपलब्द करवा दी जाएगी रारंब करते हैं पहला सवाल राज का राष्ट्रपती के वेतन का उलेक किस अनुछेद में है अनुछेद बासट अनुछेद क्रिसट अनुछेद चयोंसट या फिर किसी में नहीं है यहां पर चयोंसट कर लीजिए आप क्या उत्तर हो जाएगा उत्तर हो जाएगा यहां पर दै किसी भी अनुछेद में नहीं है जो यह वर्णन है यह वर्णन अनुसूची दो के अंदर है संचित निदी से मिलता है अनुसूची दो में है और अभी वर्तमान में लेटेस्ट कितना क्या कुछ मिलता है सारे आग चार लाग राज्येपाल का 3.5 याने की साड़े तीन लाग और PM साब का 2 लाग ठीक है यह latest वेतन है वही हम बात करें राष्टपती साब के जो वेतन है उस पर टेक से जो नहीं लगता है राष्टपती के जो जीवन साती है उनको 30,000 हर महिने में जो वेतन है वो मिलता है राष्टपती साब को रिटार्मेंट के बाद में 1.5 लाग है जो हर महिने पेंशन के रूप में मिलता है यह अपना डिटेल हो गई तो complete तरीकी से आपको बताए जा रहा है तो आप भी परियास करें अपने इस परिवार को चैनल को आगे बढ़ाने का और जो भी नए टोपिक जुड़े है वो भी आपको समय समय पर करवाई जा रहे है दिल्ली में राष्टपती भवन किसने बनवाया था भारत सरकार ने एडविन लुडविन ने डफरिन ने या इन में से कोई नहीं तो यहाँ पर अपना उत्तर हो जाएगा क्या एडविन लुडविन ने बनवाया था और यह 1911 में बनवाया था ठीक है और राष्टपती भवन को पहले वाइस रिंगल लोज कहा करते थे वाइस रिंगल लोज और इसमें सबसे पहले रहने वाले व्यक्ति थे लाड इर्विन कौन लाड इर्विन अगला सवाल देखिए मिलान करना है आपको एक तरफ तो राष्टपती है और दूसरी तरफ है उनसे समन्दित गटना है तो वीडियो रोक के आप मिलान कर सकते हैं चलो मैं बता देता हूँ आपको इत्मिनान से सुन लीजिए आप और लिखना चाहे तो लिख भी लीजिए एक के अंदर हो जाएगा आपके जी एक के अंदर के क्या हो जाएगा जी यानि की डॉक्टर राजेंदर परसाद सबसे लम्बा कारेकाल था इनका ये तथे डॉक्टर रादा कृष्णन है जो डो के अंदर हो जाएगा अपना F डॉक्टर राधा कृष्णन साहब का है ये अपने पर्थम गेर राजनितिक राश्ट पति तीन के अंदर हो जाएगा E डॉक्टर जाकिर हुसेन सहाब है इनसे समदित जो तत्त है वो है पर्थम मुस्लिम राष्टपती डॉक्टर जाकिर हुसेन सहाब पर्थम मुस्लिम राष्टपती चार के अंदर देखिए डॉक्टर हिदायतुला है जो चार के अंदर हो जाएगा डॉक्टर हिदायतुला का से कम कार्यकाल, कम समय इन्हों ने बिताया पांच के अंदर हो जाएगा C पांच में फकरूदिन एहमद तो पांच के अंदर हो जाएगा C, सरवाधिक अध्यादेश छह के अंदर हो जाएगा अपना B, नीलम संजीव रेडी साथ सबसे कम उम्र के और ग्यानी जेल सिंग साथ के अंदर हो जाएगा फिर ए सबसे कमपड़ी लिखिए ग्यानी जेल सिंग आगे देखिए कुछ और तथे देख लेते हैं मतलब छोड़ा कुछ नहीं है सारा कुछ आपको प्रश्णों के मादेम से ही करवा दिया जा रहा है एक मातर निर्वाचित वे मनोनित राष्टपती की बात आए तो डोक्टर राजेंदर परशाद प्रथम कार्यवाहक राष्टपती की बात आए तो वीवी गिरी सहाब मातर एक माहे चार दिन कारेकाल वाले राष्टपती मौमद हिदायतुला जो हमने उपर बात की थी गया था तो 35 फकरोदीन के समय 42 स्वाविदान संसोदन हुआ और दसवी सोची जेल सिंग की ग्यानी जेल सिंग के समय जोड़ी गई थी दसवी सोची में क्या है दल बदल कानून है ये चीजे पर आप ध्यान में रखिएगा अगला सवाल देखिए वे राष्ट्र पती जिन् परदान मंत्रियों के साथ काम किया वीवी गिरी साहब शामा स्वामी वेंकट रमन शंकर दयार शर्मा के आर नारायन तो क्या उत्र हो जाएगा विराश्ट पति कौन है उत्र हो जाएगा बै स्वामी व्याँकट रमन देख़िये साहब और इनके समय जो पि-म रहें वो रहें राजिय गण्धी साहब वीपि सिंग साहब चंदर शेखर और नरसिमा राव ठीक है ये चार हो गए और इनके समयी 61 समिधान संसोदन हुआ था ठीक है 61 आगे देखिए साब आप निम्न में से भारत के प्रतम दलित राष्ट पती थे कलाम साब, क्यार नाराणी साब, शेंकर दयाल, जामा स्वामी, वेंक ट्रमन उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना बै, क्यार नाराणी साब फेक्ट देख लें आप, एपी जे अब्दुल कलाम साब, दूसरे गए राजनितिक राष्ट पती एश्या की पहली महिला राष्ट पती, स्रिलंका की चंद्रिका कुमार तुंगे थी और रामनाथ कोविन साहब दूसरे दलित राष्ट पती अगला सवाल है अपना, रामनाथ कोविन साहब को राष्ट पती चुनाव में कितने सांसदों का वोट मिला 522, 525, 600 या 300 तो यहाँ पर अपना सही उत्तर हो जाएगा, आ है 522 सांसदों का कुविन साहब को 522 यहाँ पर लिखने में गरत होगी 522 सांसदों के मत है जो मिले थे मिरा कुमार को 225 सांसद वे 1619 सांसदों के मत मिले अगला सवाल है भारत के ऐसे राष्ट पती जिनको राष्ट पती बनने से पूर्वे भारत रतन मिल चुका था डॉक्टर राधा कृष्णन, जाकिर हुसेन साहब, एपी जी अब्दुल कलाम साहब सभी तो क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा यहाँ पर दह अगला अपना सवाल है राष्ट पती वे उपराष्ट पती के निर्वाचन सम्बंदी विवाद की रिट या याचि का कौन दायर कर सकता है? परधान मंत्री, सिर्फ प्रत्याशी, सिर्फ सरकार, इन में से कोई नहीं तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना क्या? बै, सिर्फ प्रत्याशी और जो भारत रत्न मिल चुका था, राष्ट पती बनने से पूर्व, राधा कृष्णन साब थे, जाकिर हुसेन साब थे, अगला सवाल देख लीजिए अपना ऐसे राष्ट पती जो राष्ट पती बनने से पूर्व, उपराष्ट पती भी रहे हैं डोक्टर राधा कृष्णन, जाकिर हुसेन साब, विवी गिरी साब सभी तो क्या उत्र हो जाएगा दे यह सभी लोग हैं जो राष्टपती बनने से पूर उपराष्टपती भी रहे हैं राधा कृष्ण साब जाकिर हुसेन साब और विवी गिरी साहाब अगला सवाल है अपना राष्टपती की शमादान शक्तियां किस अनुचेद में वर्णित हैं अनुचेद 71, अनुचेद 72, अनुचेद 73 या फिर अनुचेद 70 उत्तर हो जाएगा 72 के अंदर 72 में देख लेजी आगे, आर्टिकल 70 के अंदर राष्टपती रिक्ति के समय उप्राष्टपती का प्रावदान है अनुचेद 71 की हम बात करें तो राष्टपती वे उप्राष्टपती के निर्वाचन विवाद सुप्रीम कोर्ट में सुने जाते हैं ये बात लिखी गई है अगला है किस अनुचेद के अनुसार कार्य पालिका का समय धानिक प्रधान राष्टपती होता है ये किस अनुचेद में कहा गया है कि कार्य पालिका का समय धानिक प्रधान है जो राष्टपती होता है 52 में, 54 में, 53 में या फिर 56 में उत्तर हो जाएगा से अनुछेद तिर्पन में यह वर्णित है अगला सवाल है राष्ट्रपती प्रधान मंत्री की सलाह पर मंत्री परिश्रद का गठन करता है किस अनुछेद में उलेख है अनुछेद 74, अनुछेद 155, अनुछेद 316, या फिर अनुछेद 324 उत्तर हो जाएगा अनुछेद 74 में यह बात है कि राष्ट्रपती जो है प्रधान मंत्री की सलाह परिमंत्री परिश्रद का गठन है जो करता है लाइक नहीं कि आपने तो कर दें और शेयर भी कर दें नीचे फैक्ट देख लेते हैं अनुछेद 155 में राश्ट्रपती राज्येपालों की निविक्ती करता है और अनुछेद 316 के अंदर राश्ट्रपती संग लोग सेवा आयोग के अद्धेख्वे सद्धिश्यों की नियुक्ति भी करता है ये थे इस सीरीज में कुछ विशेश सवाल शेर कर देना सभी को पहली बार हैं आये हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर लेना और कंप्लेट इंग्लीज की ग्रामर रीट है तूं और टीचिंग मेथड्स जो नए जुड़े हैं आप कीजिएगा वो टोपिक भी करवा दिया गया है मनुविज्ञान की असिस से उपर है जो टेस्ट सीरीज करवाई हुई है ये सामाजी की टेस्ट सीरीज चल ही रही है अपनी हिंदी की सिक्षिन विदियां अपलोड की जा चुकी है और भी बहुत सारा इंपोर्टेंट रेट है तो जो मेटर है अपने चैनल पर आपको मिल जाएगा तो जुड़े रहें और सभी सात्यों को जोड़ते रहें